Haridev Joshi University of Journalism and Mass Communication 2023-24 के अंदर एडमिशन्स ओपन है। एलिजिबिलिटी भी देखेंगे, फीस देखेंगे, कोर्सेज कौन से रहने वाले हैं उसके बारे में जानेंगे। तो अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि ये जो कोर्सेज ऑफर करती है उनमें three year bachelors UG degree programme जो कि रेगुलर मोड में होगा, डिग्री बी ए जे एम सी रहेगी। Two year post graduate PG degree programme जो कि रेगुलर मोड में रहेंगे, M A media studies, M A electronic media, M A advertising and public relations, M A new media, M A development communication. उसके बाद में one year PG diploma programme रहेंगे जो कि सेल्फ फाइनेंस्ड है। ये PG diploma in desktop publishing, PG diploma in photography, PG diploma in broadcast journalism, PG diploma in public health and mass communication रहने वाले हैं। ये राजस्थान की गवर्नमेंट स्टेट यूनिवर्सिटी है। आइए डिटेल में जानते हैं इसमें किन कोर्सेज के लिए क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है। तो बेसिकली अगर आप बी ए जे एम सी के अंदर जो कि बैचलर्स यूजी डिग्री प्रोग्राम है उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप प्लस टू कंप्लीट कर रहा हुआ होना चाहिए, आपका ट्वेल्थ कंप्लीट होना चाहिए। अगर आपको एम ए या फिर पीजी डिप्लोमा के अंदर पार्टिसिपेट करना है, एडमिशन लेना है, तो आपका किसी भी डिसिप्लिन के अंदर ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। आप सभी का Skilled Youth Gurukul के इस एपिसोड में स्वागत है। डियर एस वाई जी एंस, आइए वीडियो के कंटेंट को डिटेल में डिस्कस करते हैं। इस यूनिवर्सिटी में जो एडमिशन्स होने हैं उनकी टाइम टेबल जान लेते हैं। तो प्रवेश का विज्ञापन 12 जून 2023 को रिलीज़ हो गया है। आवेदन शुरू 12 जून से स्टार्ट हो गए हैं। फॉर्म भरने की लास्ट डेट 10 जुलाई 2023 है। एलिजिबिलिटी चेकिंग 11 जुलाई से 15 जुलाई 2023 तक होगी। मेरिट जो है वो 18 जुलाई 2023 को पहली मेरिट डिक्लेयर की जाएगी। उसके बाद काउंसलिंग होगी, शुल्क जमा होगा, फीस जमा होगी 19 से 25 जुलाई। उसके बाद दूसरी मेरिट लिस्ट आएगी 26 जुलाई को, उसकी काउंसलिंग और फीस जो है वो 27 जुलाई से 31 जुलाई तक होगी। और 1 अगस्त 2023 को जो सत्र है, जो सेशन है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो एडमिशन्स मेरिट बेसिस पे होगा, कोई रिटर्न एग्जाम नहीं है। आपको आपके ट्वेल्थ के अंदर या फिर अगर आप पीजी या डिप्लोमा में कोर्सेज करना चाहते हैं तो आपकी ग्रेजुएशन के मार्क्स के अकॉर्डिंग आपका एडमिशन होने वाला है। दो हज़ार तेईस, 2023 और 24 में जो B A J M C, M A courses और पीजी डिप्लोमा कोर्सेज हैं उनकी फ़ीस जो है वो इस प्रकार रहने वाली है। इसका पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हो जाएगा, आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बेसिकली ये फ़ीस का क्राइटेरिया रहने वाला है, बट इस फीस के अंदर भी आपको छूट दी गई है।
ये छूट जो है वो बेसिकली जो सभी वर्ग की महिला और छात्राएं हैं, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से किसी भी धर्म से आती है, उनको ये जो एस एफ एस कोर्सेज हैं, स्ववित्त पोषित कोर्सेज हैं, उनमें शिक्षण शुल्क देना होगा। लेकिन उसके अलावा जो रेगुलर कोर्स है उनके अंदर उनको शिक्षण शुल्क नहीं देना होगा। यहाँ पर शिक्षण शुल्क जो है वो पॉइंट नंबर दस में मेंशन किया गया है, तो ये इनको रिबेट मिल जाएगी, छूट मिल जाएगी, चाहे आप किसी भी धर्म से या जाति से आती हैं, सामान्य हो, किसी भी वर्ग की महिला या छात्रा हो, आपसे ये शुल्क नहीं लिया जाएगा। दो हज़ार तेईस चौबीस के अंदर जो विद्यार्थी हैं उनको क्रीड़ा शुल्क नहीं देना होगा, स्टूडियो शुल्क नहीं देना होगा, चाहे आप कोई सा भी कोर्स कर रहे हो। तीसरा पॉइंट है, ऐसे विद्यार्थी जिनके माता-पिता या उनके गार्डियंस इनकम टैक्स नहीं देते हैं या फिर वो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और विशेष पिछड़ा वर्ग के हैं, या फिर ऐसे भी विद्यार्थी जो गैर आयकरदाता पूर्व सैन्य जवानों के पालित हैं, उन्हें शिक्षण शुल्क नहीं देना होगा। तो जिनके माँ बाप या जिनके पेरेंट्स गाइड जो गार्डियंस हैं वो इनकम टैक्स नहीं देते हैं, उनको फ्री है, उनको शिक्षण शुल्क नहीं देना होगा। पॉइंट नंबर दस में जो मेंशन किया हुआ है। साथ में एस सी एस टी वालों को नहीं देना होगा, जो ओ बी सी है उनको शिक्षण शुल्क नहीं देना होगा, जो विशेष पिछड़ा वर्ग है उनको पॉइंट नंबर टेन में जो शिक्षण शुल्क देना है वो नहीं देना है। साथ में ऐसे पूर्व सैन्य जवान जिनके बच्चे इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं तथा जो आयकरदाता नहीं रहे हैं, उनको भी पॉइंट नंबर टेन में जो फीस शिक्षण शुल्क है वो नहीं देनी होगी। पॉइंट नंबर चार के अंदर जो रक्षा कर्मचारी हैं उनके पालित आश्रित जो है उनको भी आ, कुछ ये जो शिक्षण शुल्क शिक्षण शुल्क इससे छूट दी गई है। जो हमारे स्पेशल एबल्ड हैं, विकलांग है, दिव्यांग है, उन्हें शिक्षण शुल्क और परीक्षा शुल्क से मुक्ति दी गई है, छूट मिलेगी। और जो दृष्टि शक्ति और श्रव्य शक्ति से वंचित विद्यार्थी है उनको भी परीक्षा और शिक्षण शुल्क नहीं देना होगा। और कुछ जो छूट होगी वो कुलपति द्वारा डिसाइड की जाएगी। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप देख सकते हैं। इस पीडीएफ का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हो जाएगा। आइए इसकी प्रवेश प्रक्रिया को जानते हैं। तो इसके अंदर ये जो कोर्सेज हैं M A, B A, J M C और पीजी डिप्लोमा, इनकी कोर्सेज जो हैं वो डिसाइड की गई हैं और ये नियमित कोर्स है या स्ववित्त पोषित कोर्स है उसके बारे में भी यहाँ मेंशन किया हुआ है। एम ए के जितने भी कोर्सेज हैं उन कोर्सेज के अंदर आपको 48% मार्क्स के साथ में जो ग्रेजुएशन है वो किसी भी विषय में B com, B A, B S C, B voc, B tech में करना जरूरी है। सीट्स की संख्या यहाँ दी गई है। उसके बाद हम ग्रेजुएशन की बात करेंगे। इसमें भी टेन प्लस टू बारहवीं के अंदर न्यूनतम या मिनिमम 48% मार्क्स होने चाहिए और 120 सीट्स है, रेगुलर कोर्स है।
पीजी डिप्लोमा की बात करें तो जितने भी पीजी डिप्लोमा के प्रोग्राम्स हैं इसके अंदर आप किसी भी विषय में B Tech, B S C, B Voc, B A, B M, B Com होना ज़रूरी है और परसेंटेज इसमें मेंशन नहीं किया गया है। आपके कितनी भी परसेंट हो, पैंतालीस परसेंट, चालीस परसेंट आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, इसमें परसेंटेज नहीं है पीजी डिप्लोमा कोर्सेज में। सीट्स तीस तीस रहने वाली है, ये एस एफ एस कोर्सेज हैं। आइए डिटेल में जानते हैं पात्रता क्या रहने वाली है। तो बेसिकली टेन प्लस टू, जिसमें फोर्टी एट परसेंट मार्क्स मिनिमम होने चाहिए। अगर कोई सीट खाली रह जाती है तो पैंतालीस परसेंट पे भी एडमिशन दे दिया जाएगा। दसवीं अगर किसी ने पास की है उसके बाद में दो साल या दो साल से ज़्यादा का कोई एन सी वी टी कोर्स जिसमें उनने आई I T I किया है या पॉलिटेक्निक किया है तो उसको प्लस टू के इक्वल माना जाएगा, वो इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अब ये कुछ और इसमें डिटेल्स दी हुई है, पॉइंट नंबर 1.2.2, 1.2.3, 1.2.4। अगर आप एन सी वी टी कोर्सेज या ए आई सी टी ई से कोर्सेज किया है तो उसे ट्वेल्थ के उत्तीर्ण माना जाएगा, ट्वेल्थ के समकक्ष माना जाएगा और ये P D F, P D F आपको नीचे मिल जाएगा। इसके अंदर जो फॉर्म भरने की फ़ीस है वो पाँच सौ रुपये ई डब्ल्यू एस जनरल और एम बी सी की है और एस सी एस टी की तीन सौ पचास रुपये रहने, रहने वाली है। जब काउंसलिंग होगी, आपका लिस्ट में नाम आता है तो आपको अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और अपने फॉर्म की हार्ड कॉपी लेकर वहाँ जाना होगा। एमए के अंदर सभी कोर्सेज के अंदर जो तरीका है एडमिशन का वो सेम रहने वाला है। आप ten plus two plus three formula follow करते हुए अड़तालीस परसेंट के साथ पास किया हुआ हो, अगर कोई सीट रिक्स रह जाती है तो तीन परसेंट की छूट दे दी जाएगी। तो बेसिकली जितने भी हमारे पैंतालीस परसेंट वाले कैंडिडेट भी हैं वो फॉर्म लगा दे, अप्लाई कर दे। फीस वही पाँच सौ रुपये general, E W S, M B C और ओ बी सी की रहने वाली है, एस सी एस टी की तीन सौ पचास रुपये है। आपके एडमिशन के टाइम पे आपको हार्ड कॉपी और अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। पीजी डिप्लोमा के अंदर पात्रता कोई परसेंटेज नहीं है, किसी भी परसेंट के अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसमें भी टेन प्लस टू, बारहवीं प्लस ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है और तीन सौ पचास रुपये किसी भी वर्ग का कैंडिडेट हो वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। काउंसलिंग के समय आपको अपने हार्ड कॉपी और डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं। तो ये इसकी आ, कुछ गाइडलाइंस है जिसके आपको नीचे पीडीएफ मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में और ये चौदह पेजेस हैं, आप देख सकते हैं। इसमें रिजर्वेशन मेंशन किया हुआ है। अगर किसी जो जयपुर सीरियल बम ब्लास्ट में जो पीड़ित थे उनके लिए भी कुछ गाइडलाइंस दी हुई हैं। वेटेज के लिए भी कहा गया है कि वेटेज किनको मिलेगा, तो आपको अगर आप खेल कूद से बिलोंग करते हो या फिर आपने कोई और एनसीसी एनएसएस वगैरह की हुई तो उसका सर्टिफिकेट आप लगा दीजिएगा। खेल कूद को ज़्यादा प्रतिनिधित्व दिया गया है इसमें और इसके अंदर सीबीएसई क्लस्टर जोन खेलकूद दिया गया है, नवोदय वालों को भी दिया गया है।
ये ये गेम्स का नाम रहने वाला है जिनको उसमें बेनिफिट मिलने वाला है। तो अब हम बात करते हैं पुरस्कार वालों को भी इसमें वो दिया जाएगा, छूट दी जाएगी पाँच परसेंट की। अगर किसी ने कोई कैंप किया है उनको भी छूट दी जाएगी। दिल्ली परेड की है उसको भी छूट दी जाएगी। एनसीसी का सर्टिफिकेट है छूट मिलेगी, एनएसएस का सर्टिफिकेट है छूट मिलेगी, स्काउट गाइड का सर्टिफिकेट है छूट मिलेगी। और ये इसका कुछ क्राइटेरिया था। ये जो आप देख रहे हैं ये इसका प्रोस्पेक्टस है, विवरणिका है दो हज़ार तेईस चौबीस की। इसका पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ध्यान रखिएगा इसके अंदर जितने भी ये कोर्सेज हैं ये सेमेस्टर सिस्टम के हैं। हर साल में दो सेमेस्टर होते हैं। अगर आप बीजेएमसी कर रहे हैं तो भी दो सेमेस्टर हर साल में होंगे, एमए किसी कोर्स कर में कर रहे हैं तो भी दो सेमेस्टर होंगे हर साल के, और पीजी डिप्लोमा कर रहे हैं तो भी दो साल साल में दो सेमेस्टर रहने वाले हैं। तो ये पीडीएफ भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जितने भी एस वाई इसमें अप्लाई कर रहे हैं उन सभी को all the best. Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। शुभकामनाएं।